ये है एक और Bluetooth wireless earphone, बोट कंप्टी की तरफ से ये है बोट रॉकर्स 325 और इसकी कीमत है 2940 रुपए, देखते रहिए नमस्का दोस्तों में हूँ गोगी और ये है बोट रॉकर्स 325 wireless earphone, इसमें Qualcomm CSR 8635 chipset का उप्योग किया गया है IPX5 certified है, noise cancellation के साथ में आता है, dual pairing support करता है और full charge पर आपको तकरीब 8 घंटे का non-stop usage मिल जाएगा ये जो product है Amazon पर available है, कीमत है 2940 रुपए, चलिए इसकी unboxing शुरू करते हैं और देखते हैं कि box में हमें क्या क्या मिलता है तो इस प्रकार से इस product को pack किया गया है, थोड़ा सा अलग किसम की box packing है और ये लीजिये से भी मैंने कोल दिया है और देख सकते हैं कि काफी premium किसम का लग रहा है ये देखें और box में आपको ये earphone मिलता है, ये देखें ये पूरा का पूरा भाग निकल जाता है, इसे मैं side में रख लेता हूँ और देखते हैं कि इसमें क्या है, ये चुटा सा pouch है जिसमें आप इस earphone को carry कर सकते हैं आपको एक user manual मिलता है, जिसमें आपको इस product के बारे में जानकारी मिल जाएगी तो बस ये सारी चीज़े हैं जो आपको box में मिलेगी ये एक और bluetooth wireless earphone है, boat company की तरफ से देख सकते हैं कि ये भी neck band के साथ में आता है इसे आपको गले में बहनना है और यहाँ पर boat का logo है, matte finishing है और glossy finishing edge पर दिया हुआ है अब ये जो neck band है, काफी flexible है, इसे आप किसी भी प्रकार से मोड सकते हैं ये जो neck band है, ये rubber का बना हुआ है और IPX5 certified है, मतलब की sweat resistant है ये है earbuds और अगर आप ध्यान से देखें तो जो earbuds है, इनकी quality भी काफी बढ़िया है काफी lightweight भी है, और इस earbuds है, वैसे तो plastic का बना हुआ है और साथ में देख सकते हैं कि उपर metallic finishing दिया हुआ है, boat का logo भी है जो इसे एक unique look देता है, earbuds का design काफी बढ़िया है, unique भी दिखता है और आपके कान में यह बहुती बड़ी तरीके से fit भी हो जाता है, और काफी comfortable भी है left और right की जो marking है, वो यहाँ पर यह देखें, यहाँ पर R लिखा हुआ है, इस प्रकार से दी हुई है neck band का जो left side है, वहाँ पर controller दिया हुआ है, 3 buttons है, LED notification है, microphone है और यह जो भाग है, इसे आप इस प्रकार से खोल सकते हैं, यहाँ पर इसे निकालते ही, आपको micro USB port का access मिल जाएगा जिसका उप्योग करके इसमें जो battery है, उसे आप charge कर पाएंगे, यह देखें क्योंकि इसमें built-in microphone है, अगर आपको कोई call आता है, तो आप call इस पर receive भी कर सकते हैं noise cancellation support करता है, और call quality अच्छी है तो जो main controls है, वो left neck band में दिया हुआ है, यह है right neck band और यहाँ पर कोई भी controls नहीं है वैसे जो neck band है काफी impressive दिखता है, चलिए इसे मैं on कर देता हूँ यह जो button है, बीच वाला, इसे press करके कुछ देर hold करना है, ताकि यह on हो जाए यह जो neck band है, इसे आप इस प्रकार से गले में बहन सकते हैं, यह देखें एक तरह से support भी provide करता है, earbuds को, और यह जो earbuds है, यह magnetic नहीं है तो जब कभी आपको earbuds का उप्योग नहीं करना है, तो आप उसे निकाल सके रख सकते हैं, neck band के कारण जो earbuds गिरने वाले नहीं है, कानों में बड़ी आसानी से fit हो जाता है, यह earbuds, लेख सकते हैं कि काफी भाग कानों के अंदर चले जाता है, इसमें 125 mAh की non removable battery है, जो full charge पर आपको तकरीबन 8 घंटे का non stop usage देदेगी, जो controller पर button दिया हुआ है, उसका उप्योग करके आप media को control कर सकते हैं, volume up down कर सकते हैं, call receive कर सकते हैं या cancel कर सकते हैं, और इसमें voice notification भी है, लेकिन आप buttons का उप्योग करके Siri या फिर Google Assistant को activate नहीं कर सकते हैं, वो option इसमें नहीं दिया हुआ है, sound quality के अगर बात करें तो काफी बढ़िया है, base काफी बढ़िया है, जैसे इंगिन users को पसंद आता है, और जो vocals है, वो भी काफी clear है, अगर मैं इसे out of 5 की rating दूँ तो मैं इसे 4.5 out of 5 की rating दूँगा, और जितने भी earphones को मैंने 4.5 या उससे जादा का rating दिया हुआ है, उसके लिए आप आंख बन करके जा सकते हैं, आपको सरिफ जो design है, वो देखना है, features देखना है, और pricing देखना है, तो ये है boat rockers 325 और इसकी कीमत है 2940 रुपे, Amazon पर available है, जहां से आप इसे खरीच सकते हैं, उसका link मैंने वीडियो description में दिया हुआ है, तो ये product आपको कैसे लगा, इसके बारे में मुझे ज subscribe केजिए, और जो bell icon है, उसे भी enable कर देजिए, और देखते रहिए,